अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा चैप्टर है chapter number eight, the Gulistan of Saadi, written by Sheikh Saadi. First of all जो है हम उर्दू में इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, फिर जो है मैं ट्रांसलेशन करवाऊंगी इंग्लिश टू उर्दू। sheikh sadi का पहले इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। sheikh sadi जो है एक बहुत बड़े दास्तान गो थे। उनकी जो पैराबल्स थी वो हिकमत व दानिश से भरी हुई थी। उनकी दानाई की बातें जो हैं वो ज़हन को काफ़ी जो है जिला बख्शती हैं और रूह को सुकून बख्शती हैं। उनकी हर स्टोरी में कोई ना कोई मॉरल लेसन मिलता है। हमारे चैप्टर में जो है उनकी तीन पैराबल्स जो हैं शामिल की गई हैं। उनकी जो फर्स्ट पैराबल है उसमें जो हमें मॉरल लेसन मिलता है वो ये है कि हमें अनदेखे खौफ जो है ज़हन में नहीं पालने चाहिए। हमें हिम्मत और जुर्रत से जो है जो डेंजर्स आती हैं हमारी लाइफ में उनको फेस करना चाहिए। और साथ ही हमें ये भी लेसन मिलता है कि जब हमें कोई भयानक तजर्बा होता है तो हमें उसके खौफ से छुटकारा मिल जाता है। जब तक हम किसी खौफ को फेस नहीं करेंगे तो हम उससे डरते रहेंगे। जब हम उस खौफ के तजर्बे से गुज़रेंगे तो अब तभी हम उससे निपटना सीख लेंगे। होता यह है कि एक दफ़ा जो है एक बादशाह एक कश्ती में बहरी सफ़र पर था। उसके साथ उस कश्ती में एक ईरानी ग़ुलाम भी था। थोड़ी देर बाद कश्ती जो है तूफ़ान की ज़िद में आकर हिचकोले खाने लगी। वो जो ईरानी ग़ुलाम था वो खौफ से चीखने मारने लगा। उसे चुप कराने की हर मुमकिन कोशिश की गई। उसने जो है पूरी कश्ती को जो है डिस्टर्ब किया हुआ था। एक सिपाही ने जब ये सूरत हाल देखी तो उसने बादशाह से परमिशन ली कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इसे चुप करा सकता हूँ। बादशाह ने कहा कि ठीक है। सिपाही ने ग़ुलाम को जो है उस बिफरी हुई लहरों में फेंक दिया और जब वो डूबने के करीब था तो उसे खींच कर बाहर निकाल के कश्ती में ले आए। इसके बाद वो जो ग़ुलाम था वो चुप साध कर एक कोने में बैठ गया। डूब जाने के जब ख़तरा था, हकीकी ख़तरा था, उससे दो चार होने के बाद ही उसे अंदाज़ा हुआ कि कश्ती जो है कितनी महफूज है उसके लिए। इससे पहले तो वो ऐसे ही डर के मारे जो है खौफ खा रहा था। <clears throat> सेकंड जो है पैराबल वो एक ईरानी बादशाह के अदल के मुतालिक है। नौशारवां जो है एक आदिल ईरानी बादशाह था। एक दफ़ा उसके लिए एक हिरन भूना जा रहा था। एक लड़के को जो है करीबी गांव से नमक लाने के लिए भेजा गया। लड़का नमक ले आया। बादशाह ने इसे पूछा कि आया इसने नमक की जो है पेमेंट कर दी है?
इस पर लड़के ने जवाब दिया कि नहीं जनाब। बादशाह ने उसे दोबारा भेजा कि जाओ और दोबारा से जो है नमक की कीमत पे करके आओ, वरना मुफ़्त चीज़ें जो है लेने का रिवाज पड़ जाएगा। बादशाह की इस बात पे जो है लोग बड़े हैरान हुए कि एक छोटी सी चीज़ की जो है इतनी सी बात पे जो है क्या मामूली चीज़ का इसके लिए क्या बहस करना। मगर बादशाह ने कहा कि अगर पहले पहले जुल्म दुनिया में जो है जुल्म की जो इब्तिदा थी वो भी हमेशा मामूली होती थी, मगर वक्त के साथ साथ उसका जो हुजम है वो बढ़ता चला जाता है। अगर जो बादशाह है वो एक सेब मुफ्त लेगा तो उसके जो नौकर चाकर हैं वो तो दरख्त ही जड़ों समेत जो है उखाड़ कर ले जाएंगे, और अगर बादशाह पांच अंडे मुफ्त में लेगा तो उसके जो सिपाही हैं वो तो सारी मुर्गियाँ भून कर जो है खा जाएंगे। इस स्टोरी से हमें ये मॉरल लेसन मिलता है कि जुल्म को जो है शुरू में ही उसको ख़त्म कर देना चाहिए, उसे कुचल देना चाहिए और किसी जुर्म को इसलिए नहीं करना चाहिए कि वो मामूली है। जुर्म की जो इब्तिदा होती है वो पहले मामूली ही लगती है, आहिस्ता आहिस्ता उसका जो साइज़ है वो बढ़ता जाता है, फिर वो हमें बुराई जो है बुराई लगती ही नहीं है, फिर हम उसके उसको यूज़ टू हो जाते हैं उससे। तो ये टू जो है पैराबल्स हैं उनका उर्दू में इंट्रोडक्शन है। अब जो है हम इसकी इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन करेंगे। <clears throat> Sheikh Sadi was a great storyteller. Sheikh Saadi एक अजीम दास्तान गो थे। He speaks to all nations and is perpetually modern, said Emerson. Emerson ने कहा है उसके मुखातिब अक़वाम आलम हैं और इनका जो कलाम है वो हुमा दम ताज़ा है, यानी कि वो ऑल the time जो है फ्रेश ही है। जब भी जो भी उसे नसीहत हासिल करना चाहे उसे ऑल the time वो प्रोवाइड हो जाती है, उसे नसीहत हासिल कर सकता है। He thought of the Gulistan as one of the Bibles of the world for the for he found in it the universality of moral law. वो गुलिस्तान को सहाइफ़ आलम में जो है शुमार करता है क्योंकि वो इसमें ज़ाब्ता अखलाक की हुमा गिरियत पाता है। The Gulistan translated in Latin and English became love for the people. लोग जो है लातीनी और अंग्रेज़ी में जो है तर्जुमा शुदा जो गुलिस्तान है उसके गरवीदा हो गए हैं। It is interesting to note that English scholars used Sadi's translated parables in their uh, divine books uh, till it was discovered uh, to be in English translation of a Latin versions of a Persian origin.
ये बात दिलचस्पी से खाली नहीं कि अंग्रेज़ उलमा ने सादी की हकायतों के तराजिम को अपनी शोहरा आफ़ाक किताबों में इस्तेमाल किया। यहाँ तक कि ये भी मालूम हुआ कि ये लातीनी नुस्खे का अंग्रेज़ी तर्जमा है जिसका असल माख़ज़ जो है वो फ़ारसी है। Edwin Arnold has aptly described Gulistan in culinary uh, terms as an intellectual pillow, a literary curry, a kebab of versatile genius. Edwin Arnold ने गुलिस्तान को बावर्ची खाने की इस्तिलाहात में मुनासिब तौर पर यूँ बयान किया है, एक दाना का पुलाव, एक अदबी शोरबा, एक हमागीर जो है ज़हीन फ़तीन शख्स का जो है कबाब है। The readers are sure to enjoy these parables as food for thought. क़ारीन को अपने ख़यालात को जिला बख्शने के लिए इन हकायतों के मज़े लूटने का यकीन होता है। Once a king and a Persian slave were sailing in the same boat. एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक बादशाह और एक ईरानी ग़ुलाम एक ही जो है कश्ती में हम सफ़र थे। The slave had never been at sea and experienced any calamity. ग़ुलाम को कभी बहरी सफ़र करने का इत्तफ़ाक़ नहीं हुआ था और उसे जो है मुसीबत का तजर्बा भी नहीं था। After some times the boat was hit by a storm and started tossing. कुछ देर बाद कश्ती जो है तूफ़ान की ज़िद में आ गई और हिचकोले खाने लगी। It was very inconvenient for the passengers. ये बात मुसाफिरों के लिए काफ़ी परेशानी का बायस बन गई। All remained quiet except the slave, who in fear of being drowned began to cry and tremble and created inconvenience for the others. ग़ुलाम के अलावा सब पुरसकून रहे, जो डूब जाने के खौफ से चीखने चिल्लाने और कांपने लगा और दूसरों के लिए बेसुकूनी का बायस बन गया। The others tried to pacify him by kindness and affection, but he didn't hear anybody. दूसरों ने उसे नरमी और शफ़क़त से पुरसकून करने की कोशिश की, मगर उसने किसी की ना सुनी। When uh, the uneasiness lasted longer, the king also became displeased. जब ये बेचैनी तूल पकड़ गई तो बादशाह भी जो है नाराज़ हो गया। In that boat there happened to be a sergeant who said, with your permission, may I question him?
इस कश्ती में हुस्न इत्तफ़ाक से एक सर्जेंट भी सवार था जिसने कहा कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इसे खामोश कर दूँ। It will be a great favour, the king said. बादशाह ने कहा ये आपका बहुत बड़ा एहसान होगा। The sergeant ordered the slave to be thrown into water so that he could have experienced the true danger of life. उस जो सर्जेंट था उसने ग़ुलाम को पानी में जो है फेंकने का हुक्म दिया ताकि वो ज़िंदगी के हकीकी तजर्बे ख़तरात का जो है तजर्बा कर सके। Two persons uh, threw him in the sea, and when he was uh, about to be drowned, they pulled him back to the boat, and he uh, clung the stern with both ha- both his hands. दो आदमी ने उसे समंदर में फेंक दिया और जब वो डूबने के करीब था उसे खींच कर जो है दोबारा कश्ती में ले आए और अपने दोनों हाथों की मदद से कश्ती के जो पिछला हिस्सा था वो उससे चिमट गया। Then he sat down in a corner and remained quiet. फिर जो है वो एक कोने में बैठ गया और चुप साध ली। This appeared strange to the king who could not comprehend the wisdom in the action taken by the sergeant and he asked for it. ये बात इंतहाई जो है ताजुब खेज़ थी। बादशाह ने सर्जेंट के इस अमल को की जो हिकमत की वो इसको ना समझ सका। उसने जो है इसकी वजाहत तलब की। The sergeant replied, जो सर्जेंट था उसने जवाब दिया, Before he had experienced the danger of being drowned he knew not the safety of the boat. डूब जाने के ख़तरे के तजर्बे से पहले वो कश्ती की हिफाजत को नहीं जानता था। A man does not realize the worth of safety from the misfortune until he has tasted it. इंसान को मुसीबत से तहफ़्फ़ुज़ की कदर कीमत का एहसास इस वक्त तक नहीं होता जब तक वो इससे दो चार ना हो जाए। अब अब जो है हम सेकंड इसकी पैराबल पढ़ेंगे। It is related uh, that while a deer was being roasted for Noshirwan, a king of Persia famous for his justice, no salt could be found. कहते हैं ईरानी बादशाह नौशेरवां जो अपने अदल इंसाफ के सबब मशहूर था, उसके लिए जब एक हिरन भुना जा रहा था तो वहाँ पे नमक जो है मौजूद ना था। A boy was sent To a village to bring some salt. एक लड़के को जो है एक गांव में नमक लाने के लिए भेजा गया। The boy uh, brought it and presented it to the king, who asked whether he had paid for it. लड़का जो है नमक ले आया और बादशाह के हजूर पेश किया। बादशाह ने पूछा कि आया उसकी कीमत अदा कर दी गई है? No, said the boy. नहीं, लड़के ने जवाब दिया कि इसकी कीमत जो है अदा नहीं की गई। Pay for the salt, नमक की कीमत अदा करो, said the king, बादशाह ने कहा। Lest it should become a custom and the village be ruined. नहीं तो इसका रिवाज पड़ जाएगा, मुफ्त चीज़ें लेने का रिवाज पड़ जाएगा और गांव बर्बाद हो जाएगा। Having been asked what harm could arise from such a trifling demand, जब बादशाह से पूछा गया कि इतनी छोटी सी चीज़ तलब करने पर क्या नुकसान हो सकता है। The foundation of oppression was small in the world, said the king. बादशाह ने कहा कि इब्तिदा में दुनिया में जो है जुल्म की जो इब्तिदा थी वो भी बहुत कम थी, उसकी बुनियाद बहुत कम थी। Whoever enlarged it so that it reached its uh, present magnitude is at fault. असल कसूर तो पहले लोगों का है जिन्होंने इसमें इजाफ़ा किया, यहाँ तक कि ये, ये अपने मौजूदा जो बड़े हुजूम को पहुँचा, वो कसूरवार हैं। If the king uh, eats one apple from the garden of subject, his slaves will pull down the whole tree. अगर बादशाह अपनी रिआया के बाग में से एक जो है सेब लेता है तो उसकी जो अवाम है वो तो दरख्त जड़ से ही उखाड़ देंगे। For five eggs which the king allows to be taken by force, the people belonging to his army will put a thousand fowls on the spit. उन पांच अंडों के बदले में जिनकी बादशाह जो है बज़ोर लेने की इजाज़त दे, उसकी फ़ौज के सिपाही हज़ारों मुर्गियाँ जो है भून डालेंगे। A tyrant does not remain in the world, but the curse on him abides forever. गो आलम में जो है ज़ालिम को सबात नहीं, अगरचा ज़ालिम दुनिया में जो है हमेशा नहीं रहता, मगर उसे हमेशा जो है लानत मलामत की जाती है। थर्ड पैराबल इसकी पढ़ेंगे हम।
A king fell seriously ill and all hopes of his recovery vanished. एक बादशाह शदीद बीमार पड़ गया और इसकी सेहत याबी की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गईं। The more the disease was cured, the more it became painful. बीमारी का जितना इलाज होता वो उतनी ज़्यादा तकलीफ़ बन जाती। At last, the physicians agreed that this disease cannot be cured except by means of bile of a person endued with certain uh, qualities. आखिरकार मुआलिज इस नुक्ते पर पहुँचे कि इस बीमारी का इलाज मुमकिन नहीं सिवाय इसके कि इसका इलाज ख़ास खसूसियत के हामिल शख्स के जो है पित्ते के ज़रिए हो। Orders were issued to search for an individual of this kind. इस किस्म के आदमी की तलाश के अहकाम जो है जारी कर दिए गए। A son of a farmer was discovered to possess the qualities mentioned by the doctors. एक किसान का बेटा ढूंढ लिया गया जो तबीबों के बयान करदा खसूसियात का जो है हामिल था। The king summoned the father and mother of the boy whose consent he got by giving them a huge amount of wealth. बादशाह ने लड़के के वालिद और वालदा को तलब किया और उसने उन्हें जो है बहुत ज़्यादा रकम देकर उनकी रज़ा हासिल कर ली। The Qazi issued a decree to shed the blood of a person for the health of the king. काजी ने बादशाह की सेहत की खातिर एक इंसान के खून बहाने का जो हुक्म था वो जारी कर दिया। The boy was brought to the altar and the executioner was directed to slaughter the boy. लड़के को मक्तलगाह में लाया गया और जलाद को लड़के को ज़िबह करने की हदायत दे दी गई। When all was ready, the boy looked toward the sky and smiled. जब तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हो गईं तो लड़के ने आसमान की तरफ निगाह उठाई और मुस्कुराया। Why do you laugh in such a position? The king asked. तुम ऐसी मुश्किल घड़ी में क्यों कर मुस्कुराते हो? बादशाह ने पूछा। A son looks to the affection of his parents, said the boy. लड़के ने कहा कि बेटा जो है अपने वालदैन से वालदैन से शफ़क़त की उम्मीद करता है। If they fail, अगर वो नाकाम हो जाते हैं, they are expected to bring the case before the Qazi to seek justice. तो इनसे तवक्को की जाती है कि वो इंसाफ के हसूल के लिए मामला काजी के रूबरू पेश करें।
But in the present case the parents have agreed to get my blood shed for the trash of this world. लेकिन इस मौजूदा सूरत हाल में मेरे वालदैन इस दुनिया के घटिया माल की खातिर मेरी जो है मेरे कत मेरे खून बहा लेने पर राज़ी हो गए हैं। The Qazi has issued a decree to kill me और काजी ने मेरे कत्ल का जो हुक्म है वो जारी कर दिया है। The king thinks he will recover his health only through my slaying and I see no other refuge besides God Almighty. बादशाह का ख़याल है कि वो सिर्फ़ मेरे कत्ल से सेहतयाब होगा और मुझे जो है खुदाए कादिर मुतलक के सिवा कोई जाए पनाह नज़र नहीं आती। To whom shall I complain against your brutality if I am to seek justice from your hand? अगर मुझे इंसाफ सिर्फ आपसे मिलना है तो मैं आपके जुल्म के ख़िलाफ़ किससे शिकायत करूँ? The king felt disturbed and on hearing these words he could not control his tears and said, बादशाह परेशान हुआ और ये बातें सुनकर वो अपने आंसू ज़ब्त ना कर सका और बोला, It is better for me to die than to shed the blood of an innocent boy. एक मासूम लड़के का खून बहाने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं। He kissed the head and eyes of the boy and presented him with a lot of wealth. उसने लड़के के सर आंखों को चूमा और उसे काफ़ी माल ज़र से जो है नवाजा। It is said that the king also recovered within a week. कहा जाता है कि बादशाह भी एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है सेहत याब हो गया। <clears throat> ये हैं जी आपके चैप्टर्स कंप्लीट हो गया।